ये चुनाव इंडिया गटबंदन और कॉंग्रिस पार्टी सिर्फ एक राजनेतिक दल के खिलाफ नहीं लड़ी थी ये चुनाव हम पीजेपी एक राजनेतिक दल हिंदुस्तान के इंस्टिउशन्स हिंदुस्तान का जो पूरा गवर्णन्स का स्ट्ट्चर है इंटेलिजन्स एजन्सीज, CBI, ED, ये सब, आधी जुटिशरी इन सब के खिलाफ हम लड़े थे क्योंकि इन सब संस्थाओं को, इन सब इंस्टिटूशन्स को नरेंद्र मोधी जी ने और अमिट शा जी ने कैप्चर करा, थमकाया, तराया प्रेस की तो मैं बात करता रहता हूँ, आपको मतलब काफी बार कहा है कि आपका भी रोल रहना चाहिए और उस रोल को काफी लोगों ने किया, काफी लोगों ने खुपके किया, और आपके एमोशन्स कहां थे हमें मानूम है लडाई समविधान को बचाने की थी, और मैं आपको सच बताओं, तो मेरे माइंड में था पहले से, जब इन्होंने हमारा बैंक अकाउंट कैंसल किया, जब चीफ मिनिस्टर को जेल में डाला, पार्टियां तोरी, मेरे माइंड में था कि हिंदूस्तान की जंता अपने की होके लड़ जाएगी, और ये सच सावित हुआ, मुझ मैं भरोसा था, और मैं हिंदूस्तान की जंता से, इंडिया गडबंधन के पार्टनर से, कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब नेताओं और बबबर शेर कार्यकरताओं से, दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं, आपन सविधान को बचाने का पहला और सबसे बड़ा कदम ले लिया है, कॉंग्रेस पार्टी ने इस चुनाओं में, कॉंग्रेस पार्टी के सब नेताओं ने दो तीन चीज़ें की, सबसे पहले हमने इंडिया गडबंधन के पार्टनर्स की रिस्पेक्ट की, उनकी जो विशिस पार्टी उनको हमने साथ लिया और आपने देखा होगा कि जहां भी गडबंधन लड़ा, हम एक होके लड़े, दूसरी बात, कॉंग्रेस पार्टी ने क्लारिटी से हिंदुस्तान को एक निया विजन दे दिया है, प्रो पूर विजन, प्रो प्रड़क्शन विजन को इंडिया गडबंधन ने साथ दे दिया है, यह जो हमारा परफॉर्मन्स हुआ है, इसके पीछे, कॉंस्टिउशन, जो रेजवेशन पर बीजेपी ने आकरमन किया, गरीबी, अदानी जी के आपने स्टॉक्स तो देखे होंगे, देखें, देखें उस्टॉक्स उनके, तो बड़ी इंड्रेस्टिंग बात है, जनता अदानी जी को मोधी जी से डिर्क्ली को रिलेट कर वह है, मोधीजी की हार होती है, स्टॉक्क अर्के जिए भाइपा का तो अदानी जी गाए, मतलब डिर्क्ट रिलेशनिशिक है, गरप्षिन की रिलेशनिशिप है, और और अन्त में आपको कह दूँ कि इसको बचाने का काम हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों ने किया है सबसे गरीब लोगों ने किया है मजदूरों ने किया है, किसानों ने किया है गलतों ने किया है, आदिवासियों ने किया है, पिछणों ने किया है इन लोगों ने इस Constitution को बचाया है इस Constitution ये Constitution देश की आवाज है बहुत सारे लोग ने इसको नहीं बचाया चुप रहे गए थे मगर हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोग सबसे कमजोर लोग खड़े हो गए और उन्होंने इस Constitution का बचाया मैं उनका धन्यवाद करना चाहता हूं उनके उनसे कहना चाहता हूं कि Congress पार्टी आपके साथ खरी है जो हमने आपको वाइदे किये थे हम वो वाइदे आपके लिए पूरे करेंगे जाती जनगर्ना महलक्ष्मी यह हमारे वाइदे हैं धनिवाद शुक्रिया राओल जी अब यह तीन चाह सवाल सिर्फ हम लेंगे एक मिनिट एक मिनिट शांत हो जाएए प्रीज शांत हो जाएए एक मिनिट शांत हो जाएए एक मिनिट खर्गे जी और राहूल जी आपका चार पांच सवाल लेंगे Sanjeeb जूए एक मिनिट एक कर के चिला हैições का बोलत जूएपसाय जाये एक मिनट अ किल्लेगा मै कि इलाकी चिले एक मैड ऑसंजी ऑस j आपयु तब यह कह स थाओव टूएट कर वह लिटसें के बाते थाओपशिन आटें स्लिट,mans flowers the India Alliance partners, I believe that meeting is tomorrow, and these questions will be raised there, and they will be answered there. We respect our Alliance partners, and we are not going to make statements in the press without asking them their opinion. Sir, आपके कहे रहे हैं कि ये ये हिदुस्तान के गरीब की जीत है, समिधान बचानी की जीत है, तो अगर आप लोग विपक्ष में बैठते हैं, और सरकार बनाने की पहल नहीं करते हैं, क्योंकि नमबर्स NDA और India Alliance को जादा नहीं है, और अगर पहल नहीं करते हैं, तो कैसे उनको आप जो है आगे उनका हग दिलाने के लिए आगे आपाएंगे हैं। वो ही सवाल आप मतलब दूसरे तरीके से पूछ रहे हो, कल डिसाइड होगा, इंडिया गटबंधन की मीटिंग है, कल हमारा Alliance डिसाइड करेगा, बड़ी फाइन लाइन है, तो जो इंडिया गटबंधन डिसाइड करेगा, उस पे हम एक्शन लेंगे। अब आप मार्ण लेंगे जाएड करेगा, इस अब दूसरे प्रदारमंटी नरेंद मोधी को नहीं बने रहना चाहिए, क्या आपको लगता है कि बीजेपी में भी खेमे बंधी होगी इसको लेके और नरेंद मोधी को ये फैसला लेना चाहिए? देखिए, अभी राहूल गांदी जी ने आपके सामने सबस्ट किया, जब तक हम अपने अलाइंस पार्टनर से बात नहीं करेंगे, और जो नए पार्टनर हमको जुडने वाले हैं, उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजॉर्टी बना सकते हैं, वो देखेंगे सारे स्टैटेशिस अगर यहीं मैं बोलूँगा, फिर मोधी जी भुशार हो जाएंगे, इसलिए जराम जी, जराम जी, जराम जी, जराम जी, जराम जी, राओ जी, खरके साब ने का कि हम जनादेश को सुईकार करते हैं, जनादेश इंडिया गट बंधन के लिए क्या है, बैटने के लिए या सरकार बनाने की कोशिश करने के लिए, और आप दोनों सीटों से जीते हैं, बधाई, आप कौन सी सीट रखने वाले हैं? राओ जी, राओ जी, भारत जोड़ो यात्रा के लिए जब आप निकले थे, तब से लेके अब तक काफी लंबी यात्रा रही, बीच में उतार चड़ा हुआ है, अब साओ कहा कड़ा आपने चुआ है, 2009 में जब इसी तरह का मेंड़े था तो पार्टी के अंदर दो रहे थ है, 2009 में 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 2009 म नहीं हुआ है हमने वे उनसे कहा था इंडिया-इंडिया पाइन से कहा था कि चुनाओ के बाद पांच तारी कोवारी मीटिंग को टूसंट में हम यह सवाल है इसको डिसाइड करेंगे तो सच मुझ में इस सवाल का जवाव हमारे पास है नहीं को होगा कि अमेठी में आपके लिए कहा गया कि राउन गांदी ने अपने पीए को चुनौ लाला दिया अब उन्हीं कि शोरी लाल शर्मा जी जो है वह चालिस साल से अमेठी में कॉंग्रेस पार्टी के लिए काम कर रहे हैं और उनका अमेठी की जनता के साथ रिष्टा है शायद बीजेपी के लोगों ये बात समझ नहीं आई थी कि कि शोरी लाल शर्मा जी अमेठी से बहुत क्लोसली कनेक्टिड व्यक्ति हैं और इसलिए उनक करना चाहता हूं कि अच्छी तरह वो जीते हैं और उनको उनको बारे में ये कहना कि वो पीए हैं स्टनों है ये विल्कुल गलत है ये उफिंसिव है ये निए कहना चाहिए राहुल जी आपने आपने बात बोली जो मैं इसके जवाप देना चाहता हूं देखिए यूपी यूपी की जनता से मैं कहना चाहता हूं आपसे जाधा पॉलिटिकल विजडम मतलब आपने कमाल करके दिखा दिया यूपी के जनता ने कमाल करके दिखा दिया ने बहुत सारे स्टेट्स ने कमाल करके दिखा है मगर बीजित भी है यूपी ने हिंदुस्तान की राजनेती स समझ कर Constitution पर खत्रा समझ कर उत्तर प्रदेश ने Constitution की रख्षा किये और मैं सब स्केट्स का धन्यवाद करना चाहता हूं मगर उत्तर प्रदेश को मैं स्पेशल कहना चाहता हूं आपने Congress Party का इंडिया गटबंधन का समर्थन किया बहुत बहुत धन्यवाद रहुल जी अक्रीश वाद और इसमें यूपी में एक और मैं बोल देता हूं एक और बाद यूपी के बारे में बोल देता हूं इसमें मेरी बहन प्रियमका गांदी का भी काम है तो यहां पीचे एक सुपी होईए